अस्वालेकूम बिस्मिल्लाहिर हमार रही दारा जी टेशन के वीडियो टिटोरियल में आप सब को शांदीर आज हम एक नहीं सीरीज ओफ इंट्रक्शन शुरू कर रहे हैं जैट वाज अलिमेंटरी प्रोग्रामिंग इसी कि नोड़ दिख यह बेसिक कंसेप्ट हैं आपके क किस तरह से देखते हैं और सी के हवाले से आपकी मज़िक डिसकुशन हैं तो जस्ट एक चीज आपको समझाने के लिए कि अगर आप प्रोग्रामी की सेंस समयते हैं तो आज हमारे जो टॉपिक्स हैं वो कुछ इस तरीके से रहेंगे हम हम डिकेंशेट करेंगे कि बिट्व को पारे में बात करेंगे एक्स्क्लेंग वैंनिग वाय सी इस यूज डिसकुश सी प्रोग्राम स्ट्रॉक्चर डिसकुस अल्गूदम्स द्रॉच चार्ट्स एक्सटर लेकिन सबसे पहले देखिए हम डेली लाइफ में अपने करते हैं और कंप्यूटर का इस्तमाल आप क कि कैसा यहीं प्राइब करें वुद्स का क्प्यूटर को अपटें डिर्व was the लेक्ट का हो अप preciso अपन करें चैनिग का अटिसी के अखा आप आति अप देखते हैं कि यह संसिक्री होता कैसे जब उसको सप्लाई मिलति है तो एक कंप्प्यूटर जू है वह एक हो जाता है और perform different kind of activities है इस सारे process को समय ले के लिए मैं आपसे एक छोड़ी discussion करते है कि let's suppose आपका कुछ दोष आपकी घर में आया है और आप इसको strawberry milk shake page करते है आप strawberry milk shake बहुत अच्छा है और आपका दोष जो है वो आपसे question करते है कि जिनाब इसकी recipe मुझे बिता रहे है तो इसकी देलो उनको आपस में mix करो, chill करो और milk shake बना लो अगर तो आपका दोष समयदार है तो तो यह act हो जाएगा लेकिन अगर तो इन तीन instruction के हवाले से बात की जाए तो क्या यह clear है तेक सम मिल्क कहां से लेना है कितना लेना है यह बहुत जरूरी था यानि अगर हमें analyze करें steps को take the first instruction is it complete no कितना milk चाहिए वेज़ा मिल्क है तो पी टेकन और कितना अमिकदार चाहिए कहां से लेना सिमिलर्ली यह भी नहीं बताया जा रहा सेकेंड में उसने लिखा जिपूप स्ट्रॉबरी क्रश कर दो जी स्ट्रॉबरी को कि वंस जेन यह भी clear नहीं कितना क्रश करने और कैसे क्रश करने यह भी confirm नहीं अगर तो वह देखिए एक human factor है human factor के तैक आप इन चीजों को mix कर लेंगे आपकी sense होगी कभी मैंने कितना लेना है इसको जग में डालना है यह human sense तो चल जाएगी but computer is an electronic device which is used to take instruction and perform some action on that so computer नहीं समयता computer समय नहीं समझाने के लिए अब हमने इसी instruction पो थोड़ो सा कर दिया अब मैंने का जी के एक ग्लास जो है बदूर ले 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 mix some strawberry crush to milk in mixer close the lid of the jar उपस जार को बंद करें कहीं यही नहीं बाहर ही आजे to switch on the mixer and start blending stop the mixer to stop mixer को बंद करें if the crush is fully mixed with milk then switch of the mixer and start on the mixer again अगर वो नहीं mix हुआ तो once again pour the contents of the mix jar अगर दोबारा देखी कि दोबारा mix हो गया अब फिर करतें फिर obligator में रखें अच्छी तरह चेल करें leave it for some time then take it out and start यह फुली recipe है अगर आप पहले बदी तीन instruction को देखें और यह instruction यह देखें तो आप fully admit कर लेंगे कि कौन सी चीज जो है आपके लिए ज्यादा अच्छे तरीके से आप उसको कर सकते हैं and that is the second one as compared to the three instructions you can really go for the eight section जो बहुत complete हैं जिनकी instruction बताई देए हैं basically computer program is just like that आप assume नहीं कर सकते, assumption नहीं कर सकते, आप computer पर यह नहीं चोड़ सकते आपका program के अंदर तीन चीजों का होना बहुत जोड़ी है, एक तो sequence का होना बहुत जोड़ी है दूसरा finite होना चाहिए और तीसरा उसके अंदर accurate होना चाहिए, sequence अमराद यह तरतीव for example अगर आप खाना पकाते हैं और उसमें आप कहते हैं जी कि मैंने for example चावल बनाने हैं या मैंने गोश्ट बनाना है और उसकी recipe यह जी अब तरतीव नहीं आपने पहले गोश्ट डाल दिया बाद में प्यास डाल दिये खाना पग के तियार होगा तो बाद में मिर्चें डाल दिए तरतीव नहीं है चीजें इंग्रिएंट्स पूरे हैं बट उनका sequence नहीं कि computer जो है वो sequentially perform करते है finite से मराद है कि जितनी आपने values लेनी है you should define it very clear एक बंदे का खाना पकाना है दो लोगों का खाना पकाना है देख पकानी है कितनी quantity लिकदार हमें unrequired है accuracy means कि जो action आपको किये गए हैं वो once again बार बार वैसी होने है आप एक बेकरी के items देखते हैं आप जाके देखते हैं तो आपको कल भी जो आप लेके जाते हैं bread वैसी ही bread आपको अगर दोह मिलती है अगर वो accurate ना हो तो उनके procedure में हो तो कभी आपको एक दिन कुछ जाके की मिलेगी एक दिन आपको कुछ जाके की मिलेगी तो accuracy में हो कंप्यूटर की यही बात है कि computer एक तो sequence उसको जो step बताए गये हैं और एक तो finite है और एक उसमें accuracy बहुत हो वो एक step भी miss नहीं करें अब जैसे मैं आप से बात करूँ कि आपने दो number को add करना है तो इसका क्या program बनेगा take the first number and save it, take the other number and remember it, after that इनके उपर plus का operation perform करें between first number and second number and remember it result, then display the result, stop, यह आपके 5 steps हैं जमा करने के किसी दो numbers को, अब हम बात करेंगे कि आप software, programs और instruction में क्या परएं, commands में क्या परएं, एक software के अंदर more than one program हो सकता है, जैसे कि add का program हो सकता है, delete का program हो सकता है, update का program हो सकता है, मुक्तरे programs मिलके एक software ना परएं, इस वक्त भी मैंने जो software चला रहा हूँ, वो adopt digital edition है, तो आप इसमें चाहेंगे, इसमें आपको file, add to file, read, recent, edit, reading, यह मुक्तरे जितने भी आपको नगर आ रही है, these are known as a program, और program के अंदर मुक्तरिक commands होती है, instructions जो आप उसको देते हैं, अब C language के बारे में बात करते हैं, इसमें की C language है, तो हमारी बात होगी के language क्या होती है, C language का अगाथ जो था वो बैल लिबाटरी से हुआ और इसको बनाने वाले डैनिस रिची थे, 1970 में, यह आपकी जो थी Unix operating system पे बनाई गई और इसका काम derived from a development process in older language BCPL, developed by Martin Richards, BCPL हवाज involved into a language B, and then Ken Thompson, which was the originator of C, writes this thing. BCPL and B do not support data types, different data types जो आज के लाब बहुत आम इस्तिमाल करते हैं, जैसे के integer, double, character, float, date, पहले BCPL और B language में यह नहीं करते हैं. C provides a variety of data types, main data types are character, integer, floating point, numbers, etc. यह सारा concept सबसे पहले C न भी रिए. C जो थी तुके Unix पे चलाई जो इतनी strongly type थी कि यह किसी और operating system और machine पे चलती भी नहीं थी. C has been efficiently used to write program in different domains. Sorry, मैं BCPL की बात कर रहा था. BCPL बहुत tight थी, लेकिन C जो थी, वो night type थी. जो वो किसी पे operating system पे चल सकते थी. एक operating system यह एक machine के उपर नहीं थी. तो जिनाब सिर्फा बैल के ही computer पे चलाएंगे. जैसे कि C से आप window बनाएं, C से आप ने और चीज़ें बनाएं, C से आप और करते हैं. Summary language editors are usually used for that system was developed. C is now being used by many programmers for kind of tasks because it's portability and efficiency. C को हम middle level language का consider करते हैं. As compared to, अगर आप low level language में चल जहे हैं, तो आपको assembly language में लेगी, machine language में लेगी. C allows manipulation of basic elements of a computer, bits, bytes, addresses, etc. That is software written on one time. Middle level इसलिए इसको कहते हैं कि इसमें आप दूसरी जो हैं, उसके जरीए आप उनको bits और bytes में convert कर सेगे. C as a structured language. The term block structure language does not apply to sing. A block structure language permits procedure and function to be declared inside another procedure or function. The structure language थी, इसके में concept यही था, कि उसके आप blocks बनाएंगे और उसके अंदर ही वो पार्म पर्फॉर्म में लेगे. C does not allow creation of function within function, so it is not a block structure language. C ने आप से यह रही कहा कि आपने function बना है, आप सिर्फ function किसी और के अंदर ही बना सकते हैं, बल्कुछ ने कहा कि आप function लासे बाहर भी बना सकते हैं. It is referred as a structure language because it is similar in many of the structure language like Algol, Pascal and like this. C allows synthesis code and data, this is a distinguished feature of any structure language. It refers to the ability of the language to collect and hide all information structures, necessary to perform specific tasks. A code block is created by placing a sequence of statements, आपकी मुक्ति चेट्मेंट है, यहां पर मैंने एक do while loop का दिया है, इन्शाला हम इन सब बातों को फर्दर जब हम इसको sessions लेखेंगे तो हम one by one चलेंगे, लेकिन अपी आप ज़रा गौर करेंगे sequence of statements हैं, अगर do के अंदर है तो i is equal to i plus one, आप एक block जो loop construct such as while, do while, for, these loop construct help the programmer to control the flow of the program, अब बात कर रहे हैं हम के C program का structure क्या है, C has few keywords, 32 to be precise, कुल 32 keywords होते हैं आपकी C language के, कीवर्द से मराब ऐसे words होते हैं जो के programmer ने अपने program language को बनाने के लिए जिसे if, do, integer, character, while, इस तरह के से जो भी words उसने की हैं, जिके को खास ही नहीं गए, लेकिन इसके लावा बहुत सारे compilers हैं इसके, जैसे turbo c है, c++, अलादा है, और बहुत सारे compiler आ शुके, उन्होंने अपने कुछ keywords भी research कर दी हैं, लेकिन अलादा बात है, अब जो है rules क्या हैं इसके, all keywords are lower case, आप जितने भी आप keywords इस्तमाल करेंगे, उनको आपने lower रखना है, if आपने मेशा छोटे words में रखना है, do, while आपने मेशा छोटे words में रखना है, आप इनको capital words में नहीं रख सकते, C is case sensitive, do while is different from the do while, अगर आपने case sensitivity को समझ ना है, तो D का छोटा मतलब, ASCII code हम पहले भी बात कर चुके है, American standard code information के मताविक, B small letter का अलएदा code है, D capital का अलएदा code, so do while is never equal to that do while in capital, keywords cannot be used for any other purpose, आप keyword को किसी दगा पे भी नहीं यूज कर सकते, they cannot be used as a variable or function name, main is always the first function when a program execution begins, क्यों, के discuss later in the session, हम इनको next session में बात करेंगे, के why we use always mean, अभी even first आपको structure बताना है, तो सबसे पहले आपने लिखा करना है main, फिर उसके बाद दो small parenthesis लिखनी हैं, उसके बाद आपने curly brackets, और इसके दरान आपने जितना भी code देना चाहें आप दे से, functions बगारा को हमने detail में discussion करनी हैं, लेकिए अब भी अगर हम बात करें function definition की, the c programs are divided into units called function, the sample code has only one function, main, function की याद रखने, आप किसी भी language में हैं, अगर दो small parenthesis आ रही हैं तो वो function, the function name is always followed by the parenthesis, the parenthesis may or may not contain parameters, parameters बगारा के बारे में हम इंशाल्ला next में बात करें, यह क्योंकि आज सिर्फ तारफी हम पहला session ले रहे हैं, हम जैसे से आगे चलते जाएंगे, हम इसके बारे में रुप्तु करते जाएंगे, the function definition is always followed by the open curly brackets, हमेशा जब इसको हम कहते हैं, the curly brackets signal the beginning of the function, जब आप curly brackets लगाते हैं तो इसका मतलब है कि आपका function start हो गया, जब आप curly brackets बंद करते हैं तो इसका मतलब कि function आपका closure, the opening braces indicate that a code block is about to begin and closing brackets terminate the block code, there are two statements between the braces, in addition to the function the braces are also used for to delimit blocks of code in other situations like loop, decision making and etc. इनको हम delimiters कहते हैं, statement terminator, जब भी आपने इसको terminate करना है किसी statement को तो वो आपने semicolon से terminate करना है, इसका मतलब क्या होता है कि अब आपकी यहां तक instruction जो है वो complete हो गई है, comments के लिए जब भी आपने comments लगाने हैं, a single line पे तो दो back slashes से आप इसको लगाएंगे, और अगर आपने multiple lines को लिखना है तो backslash star और जहां पे आपने इसको terminate करना है, star लगाने के बाद भी backslash आपने लगाने हैं, c library, all c compilers come with a standard library or function that perform the common task. In some installations of c, the library exists in one large file while in other it is contained in numerious system files. जो पहले से आपकी सारी files बना दी गई हैं, उन सारी file को एक library के अंदर रख दिया गया है, उन file को आप इस्तमाल कर सकते हैं. The function contained in the library can be used for various tasks. A function written by a programmer can be placed in the library and to be used by the other programs and when required. जब आपने compile करना है, आप कौन सा वाला processor इस्तमाल करेंगे? वो आप उसके उपर depend करता है, The source code is written using editor in the wordpress processor. Code should be written in the form of the standard text file as C-set source code only in this form. Some compiler supply programming environments, वो हम इनके बारें बात करेंगे के कौन सामने कूच करना है. C-pre-processors है, और पिर source code है, text of the programmers. Expanded C-sourced code, The C-processor expands the directives and procedures of produces and output. This is called the expanded C-source code. जब आप सो compile करते हैं, तो आपका एक expanded C-source नाथ. C-compiler, translate the expanded source code into the machine language. वो जो code आपका extended करके बनाता है, आपकी लिख्यवी language से. Processor उसो convert करता है machine language में, which is understand by the computer. If the program is too large, it can be put in separate files, and each of the files can be compiled separate. अगर बहुत बड़ा program है, तो आपका processor उनको लागा दा फालों में रखेगा, फिम सब को कथा कर देगा और चलाइका. Linker, the object code along with port routines from the standard library and other separately compiled functions are linked together by the linker to an executable code. loader executable code is run on the using the system loader. इस पूरे process को इस तरह से समझाया जा रहा है, सबसे पर आपकी source file आई, वो compiler के पास जाएगी, जितनी भी आपने include file library से की होगी, वो सारी के सारी include वहां पे include कर दी जाएगी. compiler के बाद एक object file बनाई जाएगी और इसकी library file बनेगी. object file के बाद एक linker file बनेगी, other use generator object file जितनी भी बनाई है, उन सबको link कर दिया जाएगा फिर एक executable file बनेगी. अब हम last time पे आपसे आज के बात जो करना जा रहे हैं, वो यह के programming approach of solving problem होती किस तरह से, आपकी approach क्या, let's pull में आपके बात करता हूं कि आपने basement में आपकी cafeteria है, आपकी college के तो आपने basement में जाके cafeteria में जाना है, और आप इसवार second floor पे हैं और third floor पे हैं, तो आप क्या करेंगे, क्या आप एक्दम से अपनी आँखे बंद करेंगे कि दुबारा को लेंगे तो आप cafeteria में होंगे, यह बैनेश होने वाला या करिशना की सबराती नहीं है, आप obviously उसके लिए क्या करेंगे, आप अपनी seat से move करेंगे, कमरे से बाहर निकलेंगे, आप देखेंगे किस तरह मुझे direction में जाना है, उत्तर जाएंगे, seat यह उत्तरेंगे, basement में जाएंगे, फिर अपनी direction को फिर तद्रील करेंगे, और आप cafeteria के तरह जाएंगे, यह एक problem solving है, यही बात हम आपसे कर रहे हैं, कि leave the room, head towards the staircase, go down to the basement, और फिर head to the cafeteria, यह सारी problem approach हैं, आपके solve करने के तरीके हैं, कि कितना से आप जूज़ को perform करें, यह चार steps मैंने आपको दिये, इनको हम कहते algorithm, यह मुस्लिम साइंटिस्स अलखवारजमी की base पे उसने एक प्रोई का बनाया, कि आप कोई भी काम करें, उसके आप steps define कर लें, जिन steps तक आपको काम अप्रोच करें, वह algorithm हैं, बेसिक लिए इसी algorithm को जिसको हम short form में algo कहते हैं, यह हमारी हर problem create based हैं, आप जाने या अन जाने तरीके से यहां पे अपनी सारी daily life में यही काम पिखाम करें, अगर आपने किसी out of city जाना है या out of country जाना है तो आप इस पहले आप वीजा लेंगे, वीजा लेंगे पहले आपका passport बना होना चाहिए, फिर आप वीजा लेंगे उसके लिए आप apply करेंगे वीजा लगेगा, फिर आप हवाईजा की टिकल लेंगे, आप मुकर्रा तरीक के ओपर जाएंगे, आपकी फ्लाइट होगी, आप उसमें बैठेंगे, फिर स्वार होंगे, एर फिलेंट की दरीजा आप पहुंचेंगे, यह एक आपका तरीका का है, और दूसरा तरीका कार यह है कि आप by means of no way आप जाएंगे, बगार illegal तरीके से जा होगी होगी, वो सिर्फ आपके लिए कुछ ऐसे नफाज इस्तमाल की जाते हैं, जिनको आप डेली लाइफ के अंदर एंजूम कर सकते हैं, और री राइटेबल कोड किया जाता है, री इस्संबल कोड, अब जैसे मैं आपसे कहूं जी कि आपने कड़ाई गोश्ट बना ला कड़ाई गोश्ट में क्या चीज़ें चाहिए, आपको ओनियन भी चाहिए, आपको नमक, हरी मेर्च, प्याज, तो हो गए बात होगी, आपको चिकन चाहिए, यह तो को इंग्लीडियन्स पहले आप कठे करेंगे, उसके बाद आप एक प्रोसेस की तरह करेंगे, जिए पह कि छाहिए, प्याज गोश्ट को रहे कैने, अपको जीज़ेंस नहीं, आप फेले हैं, तो अपको प्रहिपि बाता हैं, जाना है, अपको अब आप बाता हैं, और आप पहले बाता हैं, आपको शूरोख को टुछ धाल के बूने, पर पानी डाल करें अपक्या से पह यग इस पर आप खड़े होंगे तो ऐसा नहीं होगा कि आपकी सेंस नहीं होगे आपने प्याज बगएर काटे ही डाल दिया आपसे बआ अपने कितने लोगों का खाना पकाना है यह जो पहले सूड़ोत लिखा गया था यह भी सिजुब्ना और एक चैलिविजन प्रेखार और आप घॉनिटिऴ तो आपको बिना रहे होते हैं केक्स बना रहे होते हैं दूनर्स बना रहे होते हैं अख enact आपको पहले बताते ही हैं कि हम यह जो चीज बुनाने जा रहे हैं तीन लोगों के लिए चार लोगों के सर भी है वो जो आम अलफाज में आप बात करते हैं इसे के मैंने कहा जी कोई चीज स्क्रीन पर डिस्प्ले करानी जी यूजर से इंपुट ले लें जी तो उसके लिए हम एक जन्रल लेंग्विज करते हैं & stop, kब start करना है, kब wait करना है यह language हम इस्तमाल करते हैं जिसके जरी हम रहते हैं तोसे for example मैं आपसे कहता हूं कि दो number आपने जमां करने हैं या दो number आपने user से लेने हैं पहली example देख रहो, begin इंपूट A and B अब कम्प्यूटर में ऐसा नहीं है अगर आप सी का प्रोग्राम में लिखेंगे यह जावा में लिखेंगे सीृस्टम डॉट इन लिखेंगे डिस्प्ले खुरेवार रहे हैं सिस्टम डॉट आउप लिखेंगे पी एस्पी में होगा इको लिखेंगे हर लैं पर निदे पर निदे लॉट गार्विज नहीं होता है। सूडो कोड का किसी लैंविज चे तरलोक नहीं होता है। सूडो कोड हमेशा इंडिपेंडेड़ ओप द लैंविजी जोड़ी। In the sudo code, the user input two values which are stored in the memory and can be accessed as a and b respectively. उनके नाव हमने a और b रख दी हैं और उनके एक memory allocation जो है variable की store कर दी गए। Explanation of variables will be built with the later in the session अब वो integer हैं, double हैं, क्या हैं, यह language के मसाइल हैं, pseudo code के मसाइल नहीं हैं। अब इसी तरीके से आप देखें, हमने यहां पर एक और लिया है, जिसमें हम जमा कर रहे हैं, input a, b, और फिर then हमने इसको क्या किया, जिस c is equal to a plus b, और display किसको किया जाए, c, तो it's a pseudo code of two numbers addition, अब हम बात करते हैं, flow charts, flow charts क्या होते हैं, a flow chart is a graphical representation of an algebra, जो अभी आपने pseudo code उपर लिखा है, इसमें पहले आपने दो values लिए, और उनको दन आपने display, जमा किया, और फिर इसको display किया, ये instructions नहीं, उनको अगर आप graph के सरी शोग करवाना चाहें, तो यही चीज आपकी instructions, activate process, इसको हम flow charts करते हैं, यह start है, सबसे पहले आपने लिखते हैं, hello world, फिर आपने stop करते हैं, उन्हीं चीज़ों को मैं pseudo code को बना रहा है, स्टार्ट और end of the program के लिए आपने इस त्रीके से चूज़ करना है, rectangle, computational steps के लिए लेनी है, input, output के लिए इस त्रीके से टेड़ा करके rectangle बनाई गई है, दो गोल से नदर आ रहे हैं, वो connectors हैं, flow lines के लिए, blinds आपने draw करनी, so these are the practice, अब इसी त्रीके से, terminal symbol, input, output symbol, c is equal to a, यह मैंने वो ही pseudo code को जो मैंने एक दो जमा करने का program था, उसको मैंने as a graphical representation जो है वो flow chart के लिए मैंने दखाई, अब इसे if construct की बात करें, basic selection construct is an if statement, इसे म्राज क्या है, कि अगर आपने क्यों selection लेनी है तो उसको किस base पे लेनी, जिसे for example आप कहते हैं जी, कि अगर किसी customer ने 100 dollars खीदे हैं, purchase कि तो हम उसको 10 किसे discount दें, give 10 questions, the constructs use as if statement like this, if condition, statement और arrow का इंडिकेट करेंगे, यह pseudo code लिखा हुआ, कि जिस्तां से वो इंडिकेट करेंगा, इसी कि हम, graphical representation और इसको हम जिस्तां देंगे, input number, r is equal to num more to, अगर आप नगालना चाहते हैं, if r is equal to zero, this number is even, बहुत simple सी बात थी, अगर आप एक number है, आपके पास चाहर जैसे, उसको आप तक्सीम करते हैं, वो zero की equivalent है, तो वो आपका even number होगा, अब तीन है, उसको आप दो पर तक्सीम करते हैं, remainder is equal to one आता है, तो जब यह one आएगा, तो जो उसकी body अब उसके अंदर नहीं जाएगा, तो इस लिंग के, इस नॉट आप even number, तो इसी चीज को, इसी example को, आप इसको इस तरह से represent कर सकते हैं, यह start input number, आपने उसी दहां देखा है, जिसमें पहले बात की, r is equal to number mod over 2, अगर r is equal to 0 है, तो वो yes है, तो number is even, और no है, तो program आपका shutdown होजे, so this is a graphical representation in the flow chart of that program, so here are many different kinds of examples for you, जिसके जरी के हम इसे करेंगे, और आज के यही topic थे ताकि आपको graphical representation और यह चीजें हो सकें, और उमीड है कि आपको यह lecture पसंद आया होगा, और जो summary है वो कुछ इस तरह के से है, software is a set of programs, जिसे हमने बात की, एक software के अंदर मुख्री programs हो सकते हैं, और program is a set of instruction, यह याद रखना है आपने, code is blocks from a base of NEC program, there are 32 keywords, step involved in solving problems, studying that problem detail, आप उसको detail में करें, algorithm लिखें, pseudo code लिखें, flow charts पनाये, flow charts can be broken into parts and connectors, when we come across a conditional statement, if किस्ता लेना है, else किस्ता लेना है, there are the following things are discussed in this chapter. So, नीजे क्या तुप संदा है का, thank you very much and a lot. जन्वे जैंगOME